कि अगली कॉलर है सुलेखा जी महराश्ट्र से स्वागत है आपका है हां जी मेरे सर निंख रहें से नहीं था जटकती है मैं तनाव रहता है सर की नसों में दर्द रहता है जाटकती है एसी खालती है अंदर के अंदर हो जाड़ गेती है जी तनाव रेता है जाव प्लस में जाव कुछी कुछी आता है ठीक है टेंशन रहती है ठीचाव नेता है तो दीकिए एक काम करने मेरे कहने से एसे सीधा बैठा है रोजाना मेरी तना और ये कान इससे मिलाने कोश्क्र ये ये तीन मिनट रोजाना आपको करना है तीन मिनट एक साथ कुई ने कर सकता एक एक मिनट करने पूरे दिन में ठीक है और ऐसे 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 पूरी तरह यहां तक लियाएं अपनी गर्दन गुमा के ये तीन मिनट बस ये काफी है ठीक दस ग्यारवे दिन में आपका दर्द कहां गया तनाव कहां गया आप खुछ बहुत खुछ हो जाएंगी कि ढूंड के देखें किधर गया ये तकलिफ और महनत का काम जरा करें और भगवान से मदद मांगें आपको फायदा मुम्किन है आई ये बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत है आपका विमलेश जी कहां से बात कर रही है मैं भोपाल को बात कर रही हूं ठीक है आप लेकिन मैं तीन बार दवाई मंगवा चुकी हूं आप क्योंती बार दवाई ले रही हूं आप वेज़ेना कौन सी दवाई जेटी के और लिखी होगी मैं बताती हूं ठीक है आपको मंगवानी है ये दवाईयां हां दो दो कैप्सुल रोई लेता हूं एक है एक वो मैं आपसे यह पर कहना चाहूंगे मैं कि अगर आपको दवाईयों से रिले लिटिव को सब्सकें करना चाहते हैं क्योंकि अपना बहुत कीमती वक्त निकाल के हकीम साहब के साथ जुड़े होए हैं तो रोग संबंदी प्रश् Za년 किजिए और कोई भी आप को बाही member पहार बात कर सकते हैं हकीम साब जैसे कि एक बाप फिर से हमारे साथ एक कॉलर ऐसे जुड़े जिन्होंने नकली रॉव मटीरियल ले लिया है क्या कहेंगे इसकी पहचान तो बहुत जरूरी है और भूले भाले लोग होते हैं किसीने पहां यही है तो बहुत हैं बहुत से कि जगा से बहुत भागवान से ड़ने वाले लोग अगर मिल जाए तो असली चीज मिल सकती है या रेकिए नकली की कोई वह नहीं नकालों से हम बच नहीं सकते अगर हम अंदर से स्टॉंग ना हो हम भरोसा असानी से कर लेते हमारे भारत के लोग बहुत भूले भाले हैं और जो मैं दवा बताता हूं अगर वही मिलेगी तो फाइदा हुगा और जिन लोगों ने बाहर से लि भी हमसे दवा मगाता है तो हम उसमें उसकी पिक्चर डाल देते हैं कौन सी चीज कैसी दिखती है कैसी लगती है कैसा स्वाध है ताकि लोग दोका दड़ी से बच सके बिलकूर चलिए से के साथ कुछ और कॉलर्स कैलाज जुई हैं हमारे साथ चंडीगर से स्वागत है अधर हकिंग साब मैं आप से दो तिन बार पहले भी बात कर चुका हूं हम हम मेरे न जी बोलते रही है मैं सुन रहा हूं हकिंग साब मैं न का अब टीवी के आवाद मत सुरिये नहीं तो बात नहीं हो पाएगी अब अपना सवाल पूरा करिए बिटा क्या लाजी इंडियरी थी मैंने उसके बाब मैं अपना एलोपैथिक की दवाईयां लेके ठीगों कुछ मैंने आप से बात करके आपने मुझे गौंच शिया और जैतुन का सिर्का बनाया था एक नुक्ता बनाया था दर्द के लिए जैतुन का सिर्का और पेट में मेरे न कब बहुत ज्यादे रहती है उसके लिए टी कियर कैप्सुल मंगाये थे एक नुक्ता जिनाब ने मेरे को बताया था सौंप मेथी आउला और एक जैतुन का नमक वो मंगा के वो भी मंगाया तो मुझे काफी फरका है इससे मेरे सरीर में जो जकडन थी उसमें काफी मनलब 50 फरक है जो काफी सालों से थी कितने दिन से ले रहे हैं मुझे गरीब महना सवा महना हो गया एक महना दे सिन हो गया ठीक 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 अर दिखिए ये दवा मैं इसलिए कहता हूं कि असलिए मिल जाय तो काम हो जाता है और एक महिने में अगर 50 परसेंट फायदा है तो बहुत बड़ी कामिया भी है और जब बेल पत्थर आये पत्थर बेल जिसे कहते हैं तो खाया करें रोदाना आदी पत्थर बेल ये भी बहुत अच्छी है पेट के लिए और ये बेल पत्थर का मुरबा भी आता है जब क्योंकि आफ सीजन है आज कर तो बेल पत्थर का मुरबा ए पीस सुबा एक पीस शाम खालिया करें यह तंदुरुस्ति की दवाएं हैं जो रौ मैटेरियल के रूप में खुद्वत ने पैदा की हैं और मैं कोशिश करता हूं कि रौ मैटेरियल बता दूँ आपको फायदा हुआ भगवान का खास शुकर अदा करिए और किसी गरीब के क आप पूरी तरह ठीक हो जाएं चलिए पंजाब सब्सक्राइब कॉलर है लटा स्वागत है आपका नमस्कार मैडम नमस्कार पताईए मेरे दोस्वाल में जी हूं बोलिए इक पांजी मेरे बेट्टे हुमर चैन्टी साल है हां ओडे जिट्टे ना सी गंट जया है गोल गो सब्सक्राइब करने वाला थाइराइड है ठीक है और कोई सवाल आपका ना जी बैटे को गौन मौरिंगा सफेद आता है तो याद रखे सफेद लेना है और लाल नहीं लेना लाल नकली होता है गौन मौरिंगा सफेद ये गौन ऐसा है कि अगर जरा सा जबान पर लगाओ तो मिर्च शिक लगाता है ऐसा लगता है जिसे कोई ऐसी ड्रग दिया जबान पर लेकि ब और असली लें बस सो दो सो ग्राम खरीद लें और एक नारियल पानी में आधा ग्राम गौन मौरिंगा सफेद मिलाके रोज पिलाया करें और नजला वगरह हो तो उसका इलाज करें बच्चे को फाइदा बमकी लें आपकी बहन को थाइराइड है पतला करने वाला ये उसका न सो ग्राम मेथी और सो ग्राम आवला सूखा हुआ और सो ग्राम गौन मौरिंगा सफेद इन सब को पौडर बनाएं और एक एक चमश सुबा शाम अपनी बहन को दें वो गोली भी लें जो उनकी गोली चल रही है और धीरे धीरे उनकी गोली कम होती जाएगी और वो ठीक होत जाएंगी शाद नो महीने लगे उनको मुकम्मल ठीक होने में देखे आप लता जी दोनों नुसकी अपना लीजिएगा बहुत आपको आराम मिलेगा अगर अधिक जानकारी प्राप करना चाहती हैं या फिर आप लिख नहीं पाई हैं तो आप तुरंट हैल्पलाइन नबर प कर पाएं क्योंकि परहेस भी आप लोगों को बताया जाते हैं अनुसका कैसे बनाना हैं और सारी बाते अगर अगर कर पाएंगे हर एक बात को अच्छे से फॉलो कर पाएंगे लाइब आप लोग हकीम साहब से बात करना चाहते हैं तो फोन उठाइए इन नमबर्स पर कॉल किजिए आपके सामने आपकी TV स्क्रीन पर आये बात करते हैं अंगले कॉलर से आगरा से हमारे साथ है स्वागत है आपका सवाल क्या है मेरा सवाल यह है कि मुझे सुगर है सुगर की तो अंग्रेजी दवा चल लगी है सासी साथ स्वेट में गैस बनती है ऊपर की हो ठीक है कभी रात को जो है यह लगता है कि कहीं उल्टी नहीं हो जाए ने उल्टी नहीं होती है नाक सत्मा पानी सा आ जा तो खीमती नई है इसली हो गलती भी हो सकती है पूरी तरह लिख लें यह आप जुगर को भी कंटर्ल करता है है अस वह दौवा भी लेते रहे हैं जो अπό लेते है और निस स्धर कुछ यू है क्खे कि आमला आमला सुका मिलता है दो सो ग्राम आमला दो सो ग्राम धनिया और दो सो ग्राम सौफ और दो सो ग्राम मेथी दाना ये सब आठ सो ग्राम हो गए और एक आता है नमक जैतून कहते हैं इसे ये बिलकुल नमक जैसा दिखता है लगिन नमकीन नहीं होता इसे रसायन जैतून भी कहते हैं यह डेड़ सो ग्राम लें इसके साथ पॉडर बना इन दवाओं के साथ एक चमज सुबा नाश्टे से पहले एक चमज शाम को खाने से पहले गरम पानी से लिया करें और दिन में पांच बार गरम पानी पिया करें आपका सेहतमन होना उमकिन है अगले कॉलर है जालाउन से रुबी जी आदा बताईए नवस्कार साम नवस्कार जैहिल काना मेरे सास में प्रोग्लम है और खाती है कम से कम 20 साल पुरानी खाती है और कपी भी बेन निकलता है और काना गैसी भी बनती है ठीक है अच्छा देखिए एक तो आप गरम पानी पिया करें ठीक है दिन में कम सकम पांच बार और एक दवा मैं आपको बता रहा हूं वह आप खुद बना ले उसे इस्तमाल करें दखिए आपको लेनी है अलसी 100 ग्राम अलसी 100 ग्राम और सपिस्तान 100 ग्राम उनना आप 100 ग्राम और पिचन में जो पीपलें होती है हमारे गरम मसालों में एक चीज है जिसे पीपलें कहते हैं आपको तो पता होगा एक सवाई इसकी लंबी बड़ी खुशुरसी होती है यह 30 ग्राम लें और इनको मिलाकर पाडर बनाकर एक चमश सुबा एक चमश शाम सुबह खाली पेट और रात को सोते समय गरम पानी से ले लें यह आप लगातार लेंगे तो आपको फायदा होना मुम्फिन है आई यह बात करते हैं अगले कॉलर से हमारे साथ जालंधर से हैं रामायन स्वागत है आपका अजी नमस्कार नमस्कार अजी मेरे ऐसा है कि सारवाइकल्पी है हाँ और पेट में गैस बनता है ठीक है और शिज में चक्कार आता है यह परिशानी कब से है आपको यह परसानी मेरे को आज कम से कम 10-15 साल से है आपकी उम्र क्या है तो देखिए 10-15 साल की परिशानी है मुझे आप से 10-15 दिन चाहिए अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हैं तो 10-15 दिन मुझे दीजे और ऐसे सीधा बैठ है रो जाना ऐसे सीधा बैठ जा मेरी तरह और यह कान यह अपने मौंडे से लगाएं देखिए यह मौढा नहीं उटना चाहिए यह कान जाना चाहिए इसके पास है ना ऐसे रो जाना आपको पांच मिनिट यह एक्सरसाइज करनी है एक साथ कोई नहीं कर सकता इसलिए एक एक मिनिट करके पांच मरत अबा करें और यह वाली पूरी चौबीस घंटे में पांच-पांच मिनिट यह दोनों एक्सरसाइज करनी है ठीक पंदरा दिन में आपका सर्वाइकल आपका चक्कर कहां गया आप खुद धूनते रह जाएंगे और एक तो यह एक्सरसाइज बहुत काम्याब है सौ दवाओं पर भारी है और यह ग दाना, दो-दो-सुग्राम लें सौफ, धनिया, सुखावा, आमला, और मेती का दाना, दो-दो-सुग्राम लें और नमक, जैतून का रसाइन, एक नमक जैसी चीज़ है जो नमकीन नहीं होती, ये डिर्द सो ग्राम, इन सब के साथ पॉडर बनाके, एक चमच सुबह, एक खाने से पहले, खाने के बाद, आप कभी भी ले सकते पानी के साथ, इस में थोड़ा से टाइम लगेगा, आप यह सब लेके इस्तिमाल करें, आपको फाइदा मुम्किन है.